शिमला में भाजपा व RSS के लोग कानून व्यवस्था बिगाड़ने का काम कर रहे हैं। कानूनी अव्यवस्था फैलाने में पुलिस भी उनका सहयोग कर रही है। यह आरोप CPIM के नेता संजय चौहान ने लगाए हैं। पिछले कुछ दिनों से राजधानी के कॉलेजों में छात्र संगठनों के बीच खूनी संघर्ष हो रहा है। संजय चौहान ने कहा कि इवनिंग कॉलेज में छात्रों के दो गुटों के बीच, जिसके बाद भाजपा व RSS के लोगों ने वहां पहुंचकर मॉल रोड पर माहौल खराब करने का प्रयास किया, जिसके बाद जब कंप्लेन करने वाले अपने वकील के साथ बलूगंज थाने में एफआईआर कराने गए तो उनके साथ भाजपा के लोगों ने और बाद में पुलिस ने भी मारपीट की। मामला अभी भी दर्ज नहीं किया गया है। उन्होंने कहा कि सरकार इस पर संज्ञान ले, अगर आगामी 24 घंटे में कार्यवाही नहीं होती है तो सड़कों पर उतरकर आंदोलन किया जाएगा।
आप देखें पिछले कुछ दिनों में करीब छः तारीख से लेकर आज तक जो प्रदेश की राजधानी शिमला में ये जो छात्रों के दो गुटों के अंदर झगड़ा हुआ, उसके बाद जिस प्रकार से भाजपा और RSS से संबंधित जो लोग हैं, जो इस शहर के अंदर कानून और व्यवस्था बिगाड़ने का काम जो कर रहे हैं और उसके लिए पुलिस का इस्तेमाल जो किया जा रहा है, हमारी पार्टी मांग करती है कि जिस प्रकार से पुलिस स्टेशन बालूगंज के अंदर वहाँ के एसएचओ और जो अन्य लोग हैं, वहाँ पर जो अनिल कुमार जो कंप्लेनेंट है और उनके वकील जो करण कपूर है, उनके साथ छः तारीख की रात को जो है वो मारपीट की गई है इन जो भाजपा के लोगों के द्वारा पुलिस स्टेशन के बाहर अनिल कुमार के साथ। और उसके बाद जब वो कंप्लेंट करने जा रहे हैं तो पुलिस स्टेशन बालूगंज के जो एसएचओ है और जो अन्य वहाँ पर जवान है उनके द्वारा जो इलीगल डिटेंशन करके जो है वो मारपीट की गई है। इसके खिलाफ जो है हम मांग कर रहे हैं आज प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जो गृह मंत्री भी हैं कि जो पुलिस स्टेशन बालूगंज है, जो भी लोग इसमें संलिप्त है उनके खिलाफ जो है उनको तुरंत सस्पेंड किया जाए और उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। और जो दूसरे लोग जो सरकारी गाड़ियों में भाजपा के लोग, RSS के लोग माल रोड के ऊपर शरेआम जो है गुंडागर्दी कर रहे हैं, आपने देखा इवनिंग कॉलेज का जो इंसिडेंट है उसको जो है शरेआम कर रहे हैं। और फिर बालूगंज के अंदर और पुलिस स्टेशन के अंदर और पुलिस स्टेशन के बाहर जो मारपीट कर रहे हैं वो भाजपा के लोग और जो RSS के लोग हैं उनके खिलाफ जो है कानूनी रूप से कार्रवाई की जाए। और तीसरी हमारी मांग है, जो ये मारपीट हुई है कॉलेज के अंदर, जो छात्रों के द्वारा जो एफआईआर दर्ज करवाने के लिए 6 तारीख से लेकर इवनिंग कॉलेज में जो जिन दो छात्रों को चोट आई है उनकी एफआईआर अभी तक दर्ज नहीं की है, बावजूद इसके कि एसपी को जो है कई डेलीगेशन जो है मिले हैं, एसपी से जो है कई लोगों ने बात की है, इस तरह का काम जो है ना करे। हम आज मांग कर रहे हैं कि प्रदेश के अंदर कानून और व्यवस्था बनाए रखना ये प्रदेश सरकार की जिम्मेवारी है। यदि सरकार जो है 24 घंटे के अंदर तुरंत इस पर कार्रवाई हमारी मांगों को नहीं मानती है तो हम जो है आने वाले समय में शिमला शहर के अंदर और पूरे प्रदेश के अंदर जो है प्रदेश की इस लचर कानून व्यवस्था को लेकर जो है आंदोलन चलाएंगे और पूरे तरीके से ये जो जयराम की सरकार है, भाजपा की सरकार, इस प्रकार का पुलिस को इस्तेमाल करते हुए जो है लोगों को, आम जनता को हरास करने का, इलीगली डिटेन करके का असंवैधानिक कार्य कर रही है, इसको जो है एक आंदोलन के रूप में हम जनता के बीच ले जाएं।
News desk N1Live.